आप सभी को जय मसीह की Hindi Bible Study इस चैनल में आपका स्वागत है। आइए हम लोग मिलकर पाँच बातों की ओर हमारे ध्यान को लेकर जाएँगे। ये पाँच बातें मूसा ने परमेश्वर से प्रार्थना के द्वारा मांगा था और हम लोग अपने आत्मिक जीवन में इन पाँच बातों को मांगेंगे। विशेष कर कर हम कुछ ही दिनों में एक नए साल में प्रवेश करेंगे, तो इस नए साल में ये पाँच बातें हमारे जीवन में होना चाहिए और हम लोग परमेश्वर से ये मांगते रहेंगे। आइए हम लोग देखेंगे ये पाँच बातें क्या है। हमारे ध्यान को हम निर्गमन के किताब उसका तैंतीसवीं अध्याय तेरहवीं आयत से लेकर उसकी अठारहवीं आयत पर हम लोग ध्यान देंगे। यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, उसकी तेरहवीं आयत को मैं पढ़ना चाहती हूँ। और अब यदि मुझ पर तेरे अनुग्रह की दृष्टि हो तो मुझे अपनी गति समझा दे। यहाँ पर मूसा परमेश्वर से कहता है, सबसे पहला प्रेयर रिक्वेस्ट या प्रार्थना जो मूसा परमेश्वर से करता है वो ये है कि प्रभु अपनी गति मुझे समझा दे। उसके बाद हम देख सकते हैं, जिससे जब मैं तेरा ज्ञान पाऊँ, तो दूसरी बात मूसा परमेश्वर से ज्ञान को माँगता है। तीसरी बात, तब तेरे अनुग्रह की दृष्टि मुझ पर बनी रहे। तीसरी बात हम यहाँ पर देख सकते हैं कि मूसा परमेश्वर से कहता है कि परमेश्वर आपकी कृपा दृष्टि अर्थात आपका अनुग्रह की दृष्टि हमेशा मुझ पर बनी रहे। चौथी बात हम लोग पढ़ सकते हैं उसकी पंद्रहवीं आयत में, यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, उसने उससे कहा यदि तू आप ना चले तो हमें यहाँ से आगे ना ले जा। मूसा परमेश्वर से कहता है, प्रभु अगर आप हमारे साथ नहीं चलेंगे तो यहाँ से हमें आगे नहीं बढ़ाना। अर्थात मूसा परमेश्वर से कहता है, प्रभु आप हमेशा हमारे साथ चलना। तो चौथा प्रार्थना जो मूसा परमेश्वर से करता है वो ये है, प्रभु आपकी उपस्थिति मेरे साथ रहे। पांचवी बात जो है हम लोग उसकी अठारहवीं आयत में पढ़ सकते हैं, मूसा ने कहा मुझे अपना तेज दिखा दे। मूसा परमेश्वर से कहता है, प्रभु अपना महिमा अपना तेज मुझे दिखा दे। ये पाँच बातें मूसा परमेश्वर से माँगता है और हम देख सकते हैं उस अध्याय को पढ़ते समय परमेश्वर मूसा से खुश था और हर समय परमेश्वर कहता है कि मैं तेरे साथ रहूँगा, मेरी कृपा दृष्टि तुझ पर रहेगी, तू मेरी भलाई को देख पाएगा। इस प्रकार की बातें परमेश्वर मूसा से कहता है। तो मेरे प्रिय भाई बहनों, हम भी ये पाँच बातों को प्रभु से मांगेंगे। हम सबसे पहले हमारे ध्यान को पहली बात की ओर लेकर जाएँगे।
मूसा की सबसे पहली प्रार्थना ये है, हमने यहाँ पर पढ़ा, मुझे गति समझा दे। मूसा परमेश्वर से कहता है, प्रभु अपना गति मुझे समझा दे। इंग्लिश में जब हम पढ़ते हैं समझना और भी आसान है। यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, Lord teach me your ways. मूसा परमेश्वर से कहता है, प्रभु अपने मार्गों को, अपने विधियों को मुझे सिखा। मूसा कौन है? हम जानते हैं मूसा ऐसा एक लीडर था, अगुआ था, जो इजरायलियों को मिस्र देश से निकालकर वायदे की ओर लेकर जा रहा है। तो मूसा जो है काफी बातें जानता है, लेकिन फिर भी यहाँ पर मूसा परमेश्वर से कहता है, प्रभु अपना मार्ग मुझे सिखा दे। कौन सा इंसान इस प्रकार प्रार्थना कर सकता है? अगर हमारे अंदर इस प्रकार का सोच है कि मुझे सब कुछ पता है, तो हम ये प्रार्थना नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमें लगता है हमें ऑलरेडी सब कुछ पता है। लेकिन जब हम प्रभु के उपस्थिति में बैठते हैं, हमारे अंदर ये अनुभव या ये मनसा होना चाहिए कि प्रभु मुझे कुछ नहीं पता, आप मुझे सिखाना। मेरा ज्ञान जीरो है प्रभु जी, अगर आप मुझे नहीं सिखाओगे तो मैं नहीं बढ़ पाऊंगी, मैं नहीं बढ़ पाऊंगा। इस प्रकार का एक मनसा के साथ जब हम प्रभु से प्रार्थना करेंगे कि प्रभु मुझे सिखा, जरूर परमेश्वर हमें सिखाएगा। भजन संहिता में भी बार-बार हम पढ़ते हैं, दाऊद परमेश्वर से कहता है, प्रभु अपने विधियों को सिखा। कौन है दाऊद? पूरे इज़राइल का राजा है। वो दाऊद जो छोटा लड़का होते समय भी गोलियात को मार गिराया, वो दाऊद जो जो कुछ करता था उसमें सफलता मिलता था, वो दाऊद परमेश्वर से कहता है, प्रभु मुझे सिखा। मेरे प्रियो, हमारे अंदर भी हमेशा ये प्रार्थना होनी चाहिए। क्या प्रार्थना होनी चाहिए? कि प्रभु आप मुझे सिखा, मुझे कुछ नहीं पता प्रभु, मैं अपने आप को दीन करती हूँ, नम्र करती हूँ प्रभु, अपने विधियों को मुझे सिखाना, आपका वचन मुझे सिखाना। बहुत से वक्त ऐसा होता है कि हम बाइबल पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ते समय हम समझ नहीं पाते हैं। तो बाइबल पढ़ने से पहले हम प्रभु से प्रार्थना करें, प्रभु आप मुझे सिखाना। पवित्र आत्मा हमारा टीचर है और जब हम प्रार्थना करेंगे तो ज़रूर परमेश्वर की आत्मा हमें सिखाएगा। बस हमारे अंदर प्रार्थना होनी चाहिए कि प्रभु मुझे सिखाना, और परमेश्वर अपना कार्य हमारे जीवन में करेगा। दूसरी बात, मूसा ने क्या प्रार्थना किया यहाँ पर? मूसा परमेश्वर से कहता है, तेरे ज्ञान को मैं पाऊं। मूसा परमेश्वर से कहता है, प्रभु मुझे अपना ज्ञान दे। इंग्लिश में इस प्रकार लिखा है, so I may know you. मूसा चाहता है कि वो परमेश्वर को और करीबी से जाने। देखिए मेरे प्रियो, हमारे अंदर हमेशा ये डिजायर होना चाहिए कि हम प्रभु को और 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 जाने।
हम किसको अच्छे से जानते हैं? जब हम इंसान को देखते हैं, हम उन लोगों को जानते हैं जो हमारे करीब है। फॉर एग्जाम्पल, आपके परिवार के सभी जनों के बारे में आप अच्छे से जानते हैं कि उनका जन्म कब हुआ, वो लोग कितने साल के हैं, वो लोग कौन से प्रोफेशन में हैं, उनका पसंद क्या है, उनका नापसंद क्या है, ये सब आप अपने परिवारजनों के बारे में जानते हैं या अपने फ्रेंड्स के बारे में जानते हैं। क्यों? क्योंकि आप उनको जानते हैं, क्योंकि आप उनके करीब हैं। कोई भी अगर अजनबी आपके सामने आए जिनको आपने नहीं देखा हो, जिनको आप जानते नहीं, आप उनके जीवन के बारे में कुछ नहीं जानते हैं। तो मेरे प्रियो, जानना कब होता है? जब हम किसी के करीब हो जाते हैं। जब हमारा रिलेशनशिप क्लोज होता है तब उस इंसान के बारे में हम सब कुछ जानने की कोशिश करते हैं। हस्बैंड एंड वाइफ भी हम लोग देखते हैं दो अलग-अलग परिवार से आते हैं, लेकिन जब वो लोग एक दूसरे के करीब रहते हैं, एक दूसरे को जान लेते हैं कि एक का पसंद क्या है, नापसंद क्या है, क्या करने से मैं उनको खुश कर सकती हूँ या क्या करने से वो नाराज हो जाते हैं, ये सारी बातें हम लोग सीख लेते हैं, हम उनको जानते हैं। तो वैसे ही मूसा यहाँ पर परमेश्वर से कहता है कि प्रभु तेरे ज्ञान को मैं पाऊं, प्रभु आई मे नो यू, मैं आपको जान पाऊं। मेरे प्रियो, हम तब प्रभु को जान पाएँगे जब हम प्रभु के करीब जाएँगे। करीब का मतलब है जब हम निरंतर परमेश्वर से बात करेंगे, वचन से हम लोग पढ़ेंगे, प्रभु की बातों को हम सुनेंगे, प्रार्थना करेंगे, तब हम परमेश्वर को जान पाएँगे। हम सब परमेश्वर को जानने की एक इच्छा रखते हैं, लेकिन उससे बढ़कर एक सच्चाई ये भी है कि जितना इच्छा हम रखते हैं प्रभु को जानने के लिए, उससे भी ज़्यादा इच्छा परमेश्वर के अंदर है कि प्रभु अपने आप को हमारे जीवन में प्रकट करे। प्रभु चाहता है कि परमेश्वर अपने गुणों को, परमेश्वर अपने स्वभाव को, परमेश्वर अपने विश्वास योग्यता को हमारे जीवन में प्रकट करे। लेकिन बहुत से वक्त हम लोग पीछे हट जाते हैं, हम समर्पण में पीछे हट जाते हैं, हम प्रार्थना में पीछे हो जाते हैं, हम वचन अध्ययन में पीछे हो जाते हैं और इसलिए हम प्रभु को जान नहीं पाते हैं। क्यों ना इस नए साल में हम ये निर्णय लें, हम ये प्रार्थना करें, प्रभु मैं आपको जानना चाहती हूँ, प्रभु आपका वचन पढ़ना चाहती हूँ। जब मैं आपके वचन को पढ़ूं प्रभु आप मुझे सिखाना ताकि मैं आपको और अच्छे से जान पाऊँ, आपके करीब रहूँ, आपके प्रेम को मैं महसूस करूँ। इस प्रकार की एक प्रार्थना आपकी होनी चाहिए। तीसरी बात हम ये देख सकते हैं, मूसा प्रार्थना करता है और प्रार्थना में मूसा ये कहता है, तेरे अनुग्रह की दृष्टि मुझ पर बनी रहे। इंग्लिश में इस प्रकार लिखा है, continue to find favour with you. देखिए मेरे प्रियो, मूसा चाहता है कि परमेश्वर का जो कृपा दृष्टि है वो हमेशा मूसा पर बनी रहे।
कृपा दृष्टि का मतलब क्या है? परमेश्वर का जो उपस्थिति है या परमेश्वर का जो एक हाथ है वो हमेशा मूसा के साथ रहे, यही मूसा चाहता है। बाइबल में हम कुछ उदाहरणों को पढ़ सकते हैं। यूसुफ के जीवन में हम पढ़ सकते हैं कि परमेश्वर यूसुफ के साथ था, परमेश्वर का कृपा दृष्टि यूसुफ के साथ था, इसलिए जो कुछ यूसुफ किया वो सफल हुआ। दाऊद के बारे में भी हम पढ़ सकते हैं कि परमेश्वर का कृपा दृष्टि दाऊद के साथ था, इसलिए दाऊद सफल रहा। मेरे प्रियो, जब परमेश्वर का कृपा दृष्टि हम पर रहे तब दाऊद जैसा जीवन हमारा बनेगा, यूसुफ जैसा जीवन हमारा बनेगा। एक और एग्जाम्पल मैं आपको उसके साथ जोड़ना चाहती हूँ और वो है नहेम्याह। नहेम्याह के जीवन के बारे में जब हम पढ़ते हैं, हम ये जानते हैं कि नहेम्याह को जब पता चला कि यरूशलेम वो शहर पना जो है बहुत टूटा हुआ अवस्था में है, उसके मन में बहुत उदासी आ गई और वो सोच रहा था कि मैं राजा से जाकर ये बात को बोलूं कि मैं यरूशलेम जाना चाहता हूँ। लेकिन वो राजा के पास पहुंचा और उसके बोलने से पहले राजा उसे पूछता है, नहेम्याह तुझे क्या हुआ, तुझे कुछ चाहिए क्या, तेरे साथ कुछ प्रॉब्लम है क्या? हम पढ़ सकते हैं नहेम्याह की किताब उसका दूसरा अध्याय और आठवीं आयत में, परमेश्वर की कृपा दृष्टि नहेम्याह के ऊपर रहा। मेरे प्रियो, जब प्रभु का कृपा दृष्टि हम पर रहे, जहां कहीं परमेश्वर ने हमें रखा है वहां पर हमारा काम आशीषित होगा। अगर परमेश्वर ने आपको सेवकाई के लिए बुलाया है तो परमेश्वर की कृपा दृष्टि आप पर होना बहुत जरूरी है। तब एक वचन आप किसी को सिखाएंगे और वहां पर लोग उस वचन को समझ पाएंगे। अगर आप एक ऑफिस में काम कर रहे हैं, आपके हाथ में बहुत डिफिकल्ट प्रोजेक्ट है, बहुत प्रेशर है आपके ऊपर, आप प्रार्थना करें कि प्रभु आपकी कृपा दृष्टि मुझ पर बनी रहे। और जब प्रभु की कृपा दृष्टि हम पर बनी रहती है, कोई भी काम हम करें, चाहे कितने भी कठिन क्यों ना हो, परमेश्वर उसमें हमें आगे बढ़ने के लिए हेल्प करेगा। जो भी काम हम करते हैं एकदम सक्सेसफुली उसको पूरा करने के लिए परमेश्वर हमें मदद करेगा, चाहे कोई भी एरिया में क्यों ना हो। प्रभु की कृपा दृष्टि हमारे जीवन में जरूरी है। मेरे प्रियो, क्यों ना हम ये तीसरी प्रार्थना भी मिलकर कहें कि प्रभु आपकी कृपा दृष्टि निरंतर मेरे साथ रहे, जो कुछ मैं करूं प्रभु जी उसमें आपकी नाम की महिमा होने पाए। चौथी बात जो मूसा परमेश्वर से मांगता है वो ये है, यदि तू आप ना चले तो हमें यहां से आगे ना ले जा। इंग्लिश में इस प्रकार कह, लिखा है, if your presence doesn't go with us do not send us from here. मतलब प्रभु अगर आप हमारे साथ नहीं आओगे तो हम भी नहीं जाना चाहते हैं। अर्थात मूसा ये प्रभु से कहना चाहता है, प्रभु जहां कहीं हम जाएं वहां पर आप हमारे साथ रहना। मेरे प्रियो, हमारे आत्मिक जीवन में भी ये हमारे लिए एक प्रार्थना होने पाए, प्रभु जहां कहीं हम जाए, जो कुछ हम करें उसमें आपकी उपस्थिति हमारे साथ बनी रहे। देखिए, हम हर जगह जहां पर हम जाते हैं प्रभु की उपस्थिति नहीं रहेगा। मान लीजिए आप ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पर शराब हो या ड्रिंकिंग हो या स्मोकिंग हो या कोई ड्रग्स के विषय में हो, क्या प्रभु की उपस्थिति हमारे साथ बना रहेगा? नहीं, हम लोग झगड़ा कर रहे हैं, हम लोग किसी के बारे में चुगली कर रहे हैं, क्या प्रभु की उपस्थिति हमारे साथ बना रहेगा? या ये भी सोच लीजिए, आप अपने घर में अकेले बैठकर कुछ ऐसे वीडियोस को देख रहे हैं जो नहीं देखना चाहिए, क्या प्रभु की उपस्थिति उस समय हमारे साथ रहेगा? तो मेरे प्रियो, हम वही करें और वही जाए जो सही ट्रैक में है। जो गलत बात है उसमें हम लोग हाथ ना डालें। जो गलत काम है अगर हम करेंगे या जाएँगे उस रास्ते में तो प्रभु की उपस्थिति हमारे साथ नहीं रहेगा। प्रभु की उपस्थिति तब रहेगा जब हम वचन के अनुसार हमारे जीवन को आगे बिताएँगे। प्रभु हमारे साथ रहना आवश्यक है, नहीं तो हमारे जीवन में हम कुछ नहीं कर सकते हैं, हम पराजित हो जाएँगे। मेरे प्रियो, मैं और भी हिम्मत देना चाहती हूँ, जब प्रभु हमारे साथ है तो कोई भी दुष्ट शक्ति हमें छू नहीं सकता। देखिए, हम जब प्रभु के बच्चे हैं, हमें शैतानी ताकतों से डरने की जरूरत नहीं है, भूत प्रेतों से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि परमेश्वर सर्वशक्तिमान है। और जब प्रभु मेरे साथ है तो मेरे विरोधी कौन बन सकता है? कौन सा शैतानी शक्ति मुझे छू सकता है? क्योंकि प्रभु मेरे साथ है। प्रभु ने मुझे अपने हाथों में खोद कर रचा है। वचन में इस प्रकार लिखा है। तो मेरे प्रियो, आप हिम्मत रखिए कि हम प्रभु के साथ हैं तो हम सुरक्षित हैं, हमें किसी चीज से डरने की जरूरत नहीं है। हम लोग हमारी आत्मिक जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं। पांचवी बात जो मूसा परमेश्वर से माँगता है वो ये है, मुझे अपना तेज अर्थात महिमा दिखा दे। इंग्लिश में इस प्रकार लिखा है, शो मी योर ग्लोरी। मेरे प्रियो, मूसा चाहता है कि प्रभु की महिमा को देखे। मूसा ये नहीं कहता है कि प्रभु मेरे परिवार को आशीषित कर। मूसा ये नहीं कहता है कि प्रभु मेरे परिवार में इस चीज की जरूरत है, मुझे ये दे दीजिए। देखिए, मूसा के जीवन की चाहत क्या है। मूसा चाहता है कि प्रभु की महिमा को देखे। परमेश्वर क्या कहता है? परमेश्वर कहता है कि तुम मेरे मुंह का दर्शन नहीं ले सकते हो, लेकिन मैं अपनी सारी भलाइयों को तेरे सामने दिखा दूंगा। प्रभु अपने सारे गुणों को हमारे सामने दिखाना चाहता है। क्या आप प्रभु की महिमा को अपने जीवन में देखना चाहते हैं? मेरे प्रियो, प्रभु जरूर दिखाएगा। जब आप समय निकालकर उपवास कर कर प्रभु की उपस्थिति में प्रार्थना करेंगे कि प्रभु मुझे अपने करीब ले जा, आपकी महिमा मेरे जीवन में प्रकट होने पाए, आपके नए दर्शनों को मैं देख पाऊं, नए प्रकाशनों को मैं वचन के जरिए पाऊं। जब आप दिल से ऐसी प्रार्थना करते हो तो परमेश्वर जरूर अपनी महिमा आपके जीवन में प्रकट करेगा। हम जानते हैं जब मूसा उस पहाड़ के ऊपर था, चालीस दिन और चालीस रात ना कुछ खाया ना कुछ पिया, प्रभु से बात कर रहे थे, उस दस आज्ञाओं को वो लेकर आ रहे थे। और उसके बाद जब नीचे उतर कर आया, इजरायलियों ने जब मूसा का चेहरा को देखा तो उनके चेहरे में एक चमक था।
वो क्यों था? क्योंकि वो प्रभु के साथ था। प्रभु की महिमा उनके शरीर से दिखाई दे रहा था। इज़राइलियों ये बात देखकर डर गए। देखिए, दो प्रकार के लोग, मूसा प्रभु के साथ था, प्रभु की महिमा को अनुभव किया, और यहाँ पर इज़राइली हैं जो महिमा को देखकर डर रहे हैं। हम कौन से झुंड में हैं? हमें प्रभु से डरने की जरूरत नहीं है। प्रभु हमारा पिता है। परमेश्वर हमारे जीवन के बारे में योजनाओं को रखा है और परमेश्वर चाहता है कि हमारे जीवन आशीषित हो जाए। लेकिन पाप के कारण हम पीछे हो जाते हैं, हम प्रभु से डरने लगते हैं। मेरे प्रियो, अगर आप इस झुंड में हैं कि आप प्रभु से डर रहे हैं, तो अपने गलतियों के प्रभु के सामने अंगीकार कीजिए। प्रभु से कहे, प्रभु मैं आपकी संतान हूँ, मैंने गलत काम किया है, इसलिए आज मुझे डर लग रहा है आपके सामने आने के लिए, मुझे माफ कीजिए, मुझे शुद्ध कीजिए। जब इस प्रकार की एक प्रार्थना आप करोगे, प्रभु आपको माफ कर देगा। प्रभु आपको गले लगाना चाहता है। प्रभु अपना प्रेम, अपना भलाई, अपना महिमा आपको दिखाना चाहता है। मेरे प्रिय भाई बहनों, ये पांच बातें हमारे जीवन में हमें हर दिन प्रार्थना करना चाहिए। मूसा ने जब प्रार्थना किया, जब उस पूरे आयतों को हम पढ़ते हैं, हर एरिया में परमेश्वर कहता है, हाँ मैं ये करूंगा, हाँ मैं ये करूंगा, हाँ मैं तेरे साथ रहूंगा, हाँ मैं ते-, मेरा कृपा दृष्टि तुझ पर रहेगा। कितना अच्छा परमेश्वर है हमारा। तो हमें क्या प्रार्थना करना चाहिए? सबसे पहला हम प्रार्थना करें, प्रभु अपना मार्ग मुझे सिखा, अपना गति मुझे समझा दे। दूसरी बात, ताकि मैं तेरे ज्ञान को पाऊं, मैं तुझे और करीबी से जान पाऊं प्रभु। तीसरी बात हमने देखा, प्रभु आपकी कृपा दृष्टि मुझ पर बनी रहे। चौथी बात हमने सीखा, प्रभु जहां कहीं हम जाए आप हमारे साथ रहना। और पांचवी बात कि प्रभु आपकी महिमा को हमारे जीवन में आप प्रकट करना, हमारे जीवन के द्वारा आप प्रकट करना। इस प्रकार की एक प्रार्थना क्या आप हर दिन करोगे? क्यों ना नए साल से आप ये डिसीजन ले कि प्रभु मूसा ने जिस प्रकार प्रार्थना किया वैसे ही प्रार्थना मैं दिल की गहराई से कर रही हूँ। प्रभु मैं चाहती हूँ कि मैं आपके करीब रहूं और आपकी बातों को सीखूं, समझूं, आपकी कृपा दृष्टि मुझ पर बनी रहे और जहां कहीं मैं जाऊं आपकी उपस्थिति मेरे साथ रहे और परमेश्वर आपकी महिमा प्रकट हो जाए। प्रभु इन वचनों के साथ आप सबको बहुत आशीष दे। जय मसीह की।